दोस्तों, कुछ ऐसी GST रिटर्न्स है जिनकी ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 31 मई 2021 तक। इसी के साथ साथ दोस्तों GST इनकम टैक्स को लेकर के एक बहुत ही बड़ी खबर आई है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट अपडेट अपलोड करे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट न्यूज़ आई है, बहुत ही अच्छा ये स्टेप जो है आया है जिसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कौन सी GST रिटर्न्स हैं जिनकी ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 31 मई 2021 तक। तो दोस्तों G S T R four की जो डेट है उसको एक्सटेंड किया गया है 31 मई 2021 तक। कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर्स जो कि एनुअल रिटर्न होती है G S T R four composition tax payers की फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के लिए। काफ़ी सवाल मेरे पास आ रहे हैं फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस की G S T R four का क्या हुआ। तो दोस्तों उससे रिलेटेड कोई भी अपडेट नहीं आया है। ये जो नोटिफिकेशंस आई थी इनमें फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस के बारे में कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दी गई है। केवल और केवल फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस जो है उसके अंदर डेट एक्सटेंशन दी गई है G S T R four से रिलेटेड। सिमिलरली हमारी जो G S T R five है, सिक्स है, सेवन है, एट है, इनकी डेट्स को एक्सटेंड कर दिया गया है 31 मई 2021 तक। जो नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर्स के केस में होती है, input service distributor, T D S and T C S collector के केस में जो हम रिटर्न फाइल करते हैं। अब यहाँ पे कोई सवाल ये उठता है कि ये जो डेट एक्सटेंड हुई है क्या इनसे रिलेटेड कोई नोटिफिकेशंस आई थी? तो जी हाँ, एक नोटिफिकेशन आई थी जो मैंने आपके साथ शेयर भी की थी, जिसमें ये बताया गया था कि कंप्लायंसेस जो हैं उनकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। जो कंप्लायंस हैं उनकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, जो 15 अप्रैल से 30 मई तक के कंप्लायंस है उनको 31 मई 2021 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। ये नोटिफिकेशन मैंने आपके साथ डिटेल में शेयर की थी और इस नोटिफिकेशन में कौन से कंप्लायंसेस जो कवर नहीं होते वो इन्होंने अलग से नीचे बताए हुए हैं कि 31 मई तक ये डेट्स एक्सटेंड तो हो गई है, ये कंप्लायंस एक्सटेंड तो हो गई है जो भी आपके 15 अप्रैल से 30 मई तक के बीच में फॉल कर रहे हैं, लेकिन कौन से कंप्लायंस इनमें कवर नहीं होंगे उसमें सेक्शन 39 का जिक्र किया था, यानी कि आपकी G S T R three B का जिक्र किया था कि G S T R three B इस नोटिफिकेशन में कवर नहीं होगी। G S T R three B के लिए अलग से एक्सटेंशन अनाउंस अनाउंस कर दी गई हैं, लेकिन इसमें कहा गया था section 39 except sub section 3 4 5, यानी कि 3 4 5 जो है वो इस नोटिफिकेशन में कवर हो जाएंगे। तो इस वजह से ये जो हमारी डेट्स हैं ये इस नोटिफिकेशन में कवर हो गई हैं और एक्सटेंड हो गई है 31 मई 2021 तक। अब हम बात करते हैं उस बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट की जो आया है, हमारी लेट फीस में राहत दे सकता है।
हमारी amnestyscheme में सपोर्ट कर सकता है। दोस्तों, दिल्ली हाई कोर्ट ने ये नोटिस इशू कर दिया है गवर्नमेंट को। जी हाँ, गवर्नमेंट को नोटिस इशू किया है in a plea seeking extension of various compliances. तो दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा गवर्नमेंट को ये नोटिस इशू किया गया है। इस नोटिस की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं कि गवर्नमेंट को क्या नोटिस इशू गया है वो आपको यहाँ पे ब्रीफ में बता रही हूँ। जो single bench of justice Pratibha M Singh issued notice to the respondent authority. तो रिस्पोंडेंट इसके अंदर कौन-कौन है? गवर्नमेंट है, central govrt है, gst council है, CBIC है एंड cbdt है। तो सभी को ये नोटिस जा चुका है, गवर्नमेंट, central govrt को, gst council को, CBIC को, cbdt को ये नोटिस जा चुका है। इस नोटिस में उन्होंने पूछा है कि इस जो अभी एट प्रेजेंट कोरोना पेंडेमिक जो कि अभी इंडिया में है, जो स्थिति अभी इंडिया में है, उसको मद्देनज़र रखते हुए इनकम टैक्स के अंदर, GST के अंदर, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट के अंदर जो रिलैक्सेशन हमें मिलनी चाहिए वो रिलैक्सेशन हमें दी जाए। क्या रिलैक्सेशन उन्होंने डिमांड की है? तो दोस्तों उन्होंने रिक्वे-, अ, जो रिलैक्सेशन डिमांड की है वो मैं आपको बता रही हूँ। उन्होंने साथ में ये भी यहाँ पे, अ, जो है मेंशन किया है कि पिछली बार जब मार्च 20 में इस तरह की भयानक स्थिति नहीं थी जो कि अब है, तब आपने खुद से ही काफ़ी सारी रिलैक्सेशन अनाउंस कर दी थी। गवर्नमेंट खुद से आगे आई थी और उसने रिलैक्सेशन अनाउंस की थी, ड्यूडेट एक्सटेंड्स की थी, amnestyscheme लेकर के आई थी, लेट फीस में रिलैक्सेशन दिया था, इंटरेस्ट में राहत दी थी। तो लास्ट ईयर जब सिचुएशन इतनी नहीं थी, देखिए, अ, थर्ड पॉइंट आपको मैं दिखा रही हूँ, the petitioner pointed out that current, current situation in the country is worst than last year when the lockdown was introduced in March 20। जब लास्ट ईयर मार्च 20 में लॉकडाउन इंट्रोड्यूस किया गया था तो उस समय से भी जो है वर्स इस, इस समय सिचुएशन इंडिया के अंदर चल रही है। And the government was proactive, उस समय गवर्नमेंट प्रोएक्टिव थी, uh, enough to extend the due date under various acts suo motu, यानी कि खुद से ही उन्होंने कर दिया था by way of notification. Notification भी यहाँ पे, uh, जो है अटैच कर दी गई है कि ये नोटिफिकेशन आप लास्ट ईयर लेकर आए थे। Now currently हर दिन, uh, जो है रिपोर्ट हो रहे हैं case around 3.5 lakh since last many days, and, and the Covid pandemic as per expert is still to see its peak which is expected by them in May. यानी कि ये जो है अभी अपने पीक पर अभी तो जाना है, ये जो, अ, सिचुएशन चल रही है कोरोना वायरस, जो कि कह रही है कि मई एंड तक ये अपने पीक पर होगा। And the government has not taken any step, government के द्वारा कोई स्टेप नहीं लिया जा रहा है। सरकार कह रही है घर से काम करो, सरकार ने बाहर लॉकडाउन लगा दिया है और घर से बाहर निकलने के लिए मना किया है, और ऐसी सिचुएशन में कोई, अ, ऐसा इम्पोर्टेंट रिलीफ आप नहीं दे रहे हैं। तो आज ये, आज का जो है ये अपडेट है, चार मई का ये अपडेट है। इसमें लिखा गया है टू ग्रांट रिलीफ। यहाँ पे दोस्तों जो इन्होंने रिलीफ मांगा है वो मांगा है सबसे लास्ट अगर आप देखेंगे तो मैं रीड कर देती हूँ आपके लिए। The petitioner requested the court to issue a writ जिसमें कि डायरेक्टिंग द रिस्पोंडेंट, रिस्पोंडेंट यहाँ पे कौन है? हमारी central government, हमारी GST council, CBIC and cbdt to extension of due date of compliances जो कि इनकम टैक्स के अंदर है, GST के अंदर है, ईपीएफ एक्ट के अंदर है, ईएसआई के अंदर है, to direct to grant the relief of waiver of late fees का भी रिलीफ यहाँ पे मांगा है, इंटरेस्ट का मांगा है, पेनल्टी का मांगा है, प्रोटेक्शन फ्रॉम प्रोसिक्यूशन जो है इन्होंने मांगा है और कहा है कि जो भी डेट फर्स्ट अप्रैल से इकतीस जुलाई के बीच फॉल कर रही हैं उनको एक्सटेंड किया जाए। तो ये जो है दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा नोटिस इशू किया गया है गवर्नमेंट को। Let's see कि गवर्नमेंट की इस पर क्या रिप्लाई आती है, क्या इस पर अपडेट आता है। तो ये नोटिस इशू किया जा चुका है। तो दोस्तों आप सभी सपोर्ट कीजिए। मेन ये है कि हर तरफ से कोशिशें चल रही हैं कि किसी तरह का कोई रिलीफ गवर्नमेंट लेकर के आए। नाउ इट्स हाई टाइम कि सभी को इस तरह के सपोर्ट दिखाने हैं ताकि गवर्नमेंट हमारी बात सुने, क्योंकि जो सिचुएशन है कंट्री के अंदर वो भली भांति गवर्नमेंट भी जानती है। लास्ट uh, यहाँ बिल्कुल सही ये बातें लिखी गई है कि लास्ट ईयर से ज़्यादा वर्स सिचुएशन हो चुकी है और लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने खुद से ही सुओमोटो डेट्स एक्सटेंड की थी। तो इस ईयर हमें डिमांड क्यों करनी पड़ रही है, क्यों हमें amnestyscheme की डिमांड करनी पड़ रही है। तो ये था अभी तक का update. Thank you for watching.